शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति। सुनते हैं ट्वेंटी मई सेवेंटी फोर के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की Avyakt Vani का टाइटल है, बाप दादा के दिल रूपी तख्त पर विराजमान बच्चे ही खुश नसीब हैं। आज की मुरली में बाबा ने खुश नसीब किस आत्मा को कहा जाता है, क्या उसकी परिभाषा है कि भाई ये खुश नसीब आत्मा है। फिर बाबा ने कहा कि बच्चे, साथी जो है क्यों मनाया जाता है और संपर्क क्यों और किससे रखा जाता है। और अब हम सुनते हैं 20 मई 74 की मुरली। आज बाप दादा क्या देख रहे हैं? आज खुश नसीब पद्मा पदम भाग्यशाली बच्चों को माला देख रहे हैं। माला के हर मणके की विशेषता को देखते हुए हर्षित हो रहे हैं। जैसे बाप बच्चों के श्रेष्ठ भाग्य को देख हर्षित होते हैं, क्या वैसे ही आप अपने सौभाग्य को देख सदा हर्षित रहते हो? क्या भाग्य का सितारा सदा सामने चमकता हुआ दिखाई देता है, या कभी-कभी भाग्य का सितारा आपके सामने से छिप जाता है? जैसे स्थूल सितारे कभी-कभी जगह बदली करते हैं, तो ऐसे भाग्य का सितारा बदलता तो नहीं है। एक ही सितारा है जो अपनी जगह बदली नहीं करता। क्या ऐसे सितारे हो? वह है दृढ़ संकल्प वाला सितारा, जिसको अपनी इस दुनिया में ध्रुव सितारा कहा जाता है। दृढ़ संकल्प वाला सितारा, तो उसे क्या कहा जाता? ध्रुव सितारा। तो ऐसे दृढ़ निश्चय बुद्धि और एक स्थिति में सदा स्थित पद्मा पदम भाग्यशाली बने हो या बन रहे हो? क्या अपनी खुश नसीबी का विस्तार अपनी स्मृति में लाते हो? खुश नसीबी की निशानियां व सर्व प्राप्तियां क्या है, उनको जानते हो? जिसे सर्व प्राप्ति हो, अब सुनिए बड़े ध्यान से, किसको खुश नसीब कहते हैं? जिसे सर्व प्राप्ति हो उसको ही खुश नसीब कहा जाता है। सर्व प्राप्ति में क्या कोई कमी है?
जीवन में मुख्य प्राप्ति श्रेष्ठ संबंध, श्रेष्ठ संपर्क, सच्चा स्नेह और सर्व प्रकार की संपत्ति और सफलता, इन पांचों ही मुख्य बातों को अपने में देखो। संबंध में मुख्य बात अविनाशी संबंध की होती है। अविनाशी बाप के सर्व संबंध ही अविनाशी हैं। एक द्वारा सर्व संबंधों की प्राप्ति हो, क्या ऐसा संबंधी कभी मिला हुआ देखा है? तो क्या सर्व संबंध संपन्न हो? दूसरी बात, संपर्क अर्थात साथ अथवा साथी। साथी क्यों बनाया जाता है? संपर्क क्यों और किससे रखा जाता है? आवश्यकता के समय, मुश्किल के समय सहारा अथवा सहयोग के लिए, उदास स्थिति में मन को खुशी में लाने के लिए व दुख के समय दुख को बांट देने के लिए तो साथी बनाया जाता है। <laughs> हाँ, साथी बनाते हैं लौकिक दुनिया में किस लिए, वो कारण बताए। ऐसा सच्चा साथी अथवा ऐसा श्रेष्ठ संपर्क जो लक्ष्य रखकर बनाते हो, क्या ऐसा साथी मिला है? ऐसा साथी जो निष्काम हो, निष्पक्ष हो, अविनाशी हो व समर्थ हो, ऐसा संपर्क कभी मिला अथवा मिल सकता है क्या? अविनाशी और सच्चा श्रेष्ठ साथ व संग कौन सा गाया हुआ है? पारसनाथ जो लोहे को सच्चा सोना बनावे, ऐसा सत्संग अथवा संपर्क मिला है या कुछ अप्राप्ति है? ऐसा मिला है अथवा मिलना है? मिला है अथवा अभी परख रहे हो? <laughs> जब साथ मिल गया तो साथ लेने के बाद कभी-कभी साथी से किनारा क्यों कर लेते हो? साथ निभाने में नटखट क्यों होते हो? कभी-कभी रूसने का भी खेल करते हो। सब बाबा आज राज खोल रहे हैं बच्चों की स्थितियों के। क्या मजा आता है कि साथी स्वयं बनावे इसलिए खेल करते हो, अथवा बच्चों में खेल के संस्कार होते ही हैं, ऐसा समझ इस संस्कारवश क्या ऐसे ऐसे खेल करते हो? <laughs> यह खेल अच्छा लगता है, बोलो अच्छा लगता है तब तो करते हो, लेकिन इस खेल में गवाते क्या हो कि यह भी जानते हो? जब तक यह खेल है तो सच्चे साथी का मेल नहीं हो सकता। हम्म, कौन सा खेल? रूसने का खेल। <laughs> ये भिन्न भिन्न संस्कारों का खेल।
तो अब यह खेल समाप्त करो। आप अब तो वानप्रस्थी हो ना। वानप्रस्थी को इस प्रकार का खेल करना शोभता है क्या? साक्षी हो देखो, क्या सच्चा साथी श्रेष्ठ संपर्क व संग सदा प्राप्त है। तीसरी बात है स्नेह। क्या सर्व संबंधों का स्नेह प्राप्त नहीं किया है? वह अनुभवी नहीं बने हो। क्या सर्व संबंध में स्नेह में कोई अप्राप्ति है? इसके निशान निभाने के लिए एक ही बात की आवश्यकता है। अगर वह नहीं है तो स्नेह के मिलते हुए भी अनुभव नहीं कर पाते। सच्चा स्नेह व एक द्वारा सर्व संबंधों का स्नेह प्राप्त करने के लिए मुख्य कौन सा साधन व अपना अधिकार प्राप्त करने के लिए कौन सी मुख्य बात आवश्यक है? एक बाप दूसरा ना कोई। क्या यह बात जीवन में, संकल्प में और साकार में है? सिर्फ संकल्प में नहीं, लेकिन साकार में भी एक बाप दूसरा ना कोई है, तभी सच्चा स्नेह और सर्व स्नेह का अनुभव कर सकते हैं। बाप दादा आपके भाग्य के उस तारे को देखकर हर्षित होते हैं कि कितना अच्छा तारा चमक रहा है, सारे विश्व के गगन में चमक रहा है, और गुणगान भी करते हैं। ऐसे खुशनसीब बच्चों की रोज माला सुमरता हूं। <laughs> वाह वाह वाह, ऐसे बाप के स्मरणे के मणके बने हो। विजय माला के मणके बनना बड़ी बात नहीं है, लेकिन बाप के मिलाने के मणके बनना यही खुशनसीबी है। ऐसी खुशनसीबी के व बाप दादा के दिल तख्त नशीन, फिर तख्त छोड़ देते हो ना। बाप ने अपने श्रेष्ठ कार्य की जिम्मेवारी व ताज बच्चों को पहनाया है। ऐसा ताजधारी बनने के बाद ताज उतार और ताज की बजाय अपने सिर के ऊपर क्या रख लेते हो? अगर वह अपना चित्र भी देखो और ताज तख्तधारी का चित्र भी रखो, कौन सा चित्र पसंद आएगा? पसंद का ताज तख्त, पसंद वह ताज तख्तधारी वाला आता है। और करते क्या हो? हाँ, ताज उतार कर व्यर्थ संकल्पों का, व्यर्थ बोलचाल का भरा हुआ बोझ का टोकरा व बोरी सिर पर रख लेते हैं। ओ <laughs> टोकरा सिर पे रखते हैं व्यर्थ संकल्पों का, हाँ, व्यर्थ बोलचाल का भरा हुआ। बेताज बन जाते हो, ताज ही उतार फेंकते हैं। जबकि ऐसा चित्र देखना भी पसंद नहीं करते तो उनको देखते हुए रहमदिल बनते हो, लेकिन अपने ऊपर फिर क्यों रख लेते हो?
तो ऐसे अपने को खुश नसीब बनो समझ कर चलो, समझा? अच्छा।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।